आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में हमें दिया गया है a thin lens of refractive index 1.5 has a focal length of 15 centimetre in air. When the lens is placed in a medium of refractive index 4 by 3, its focal length will become. ठीक है, सबसे पहले तो जो focal लेंथ होती है वो क्या होती है, focal लेंथ का फॉर्मूला होता है आपके पास में वन अपॉन एफ जो होती है वो क्या होती है, mu lens upon mu surrounding minus one into one upon R one minus one upon R two. ठीक है, कोई भी लेंस है, लेट से ये एक लेंस हो गया, ठीक है, कॉन्वेक्स लेंस हो गया, इसके लिए अगर मैं focal लेंथ फाइंड करना चाहता हूँ तो इस लेंथ का जो म्यू होगा और इसके आसपास जो सराउंडिंग का म्यू होगा, ठीक है, उनका ratio minus one, R one क्या होगा, जिस सरफेस से पहले रिफ्रैक्शन हो रहा है यानी कि ये वाले सर्कल का रेडियस, ठीक है, आर टू क्या होगा, जिस सरफेस से बाद में सेकंड टाइम रिफ्रैक्शन हो रहा है इस वाली सरफेस का रेडियस, ठीक है। अब हमें बोला गया है कि एयर में, एयर में इसकी focal लेंथ है 15 सेंटीमीटर, ठीक है, यानी कि one upon fifteen is equals to mu L one five, one point five by one minus one, ठीक है, one upon R one minus one upon R two, ठीक है। अब मुझे पूछा गया है कि जब इसको refractive index four by three में रख दूँ which is equal to one point three three, ठीक है, तो इसकी focal लेंथ कितनी हो जाएगी। तो देखो सबसे पहले तो मैं one upon R one minus one upon R two की वैल्यू फाइंड कर सकता हूँ यहाँ से, तो one upon R one minus one upon R two जो होगा वो किसके बराबर होगा, वो होगा आपका one upon fifteen into zero point five, one upon fifteen divided into zero point five, ठीक है, इसी के बराबर होगा। अब यहाँ से जब मैं वन अपॉन एफ डैश लिखना चाहता हूँ तो क्या लिखूंगा, mu lens upon mu surrounding minus one into one upon R one minus one upon R two, ठीक है। एफ डैश की वैल्यू मुझे फाइंड करनी है, करेक्ट, तो वन अपॉन एफ डैश लिखूंगा और वो किसके बराबर हो जाएगा, म्यू लेंस जो है वो सिमिलर है अभी भी 1.5 है, लेकिन सराउंडिंग का म्यू चेंज हो गया है, किस में रख दिया गया है उसको फोर बाई थ्री यानी वन पॉइंट थ्री थ्री सराउंडिंग में रख दिया गया है, ठीक है, जिसका refractive index है 1.33, तो माइनस करूंगा 1 और one upon R one minus one upon R two की वैल्यू क्या रख सकता हूँ, सीधा सीधा रख सकता हूँ मैं one upon fifteen into zero point five, ठीक है। तो, तो ये बन जाएगा आपके पास में वन अपॉन एफ की जो एफ डैश की वैल्यू बनेगी वो कितनी हो जाएगी, देखो one point five zero minus one point three three यानी zero point one seven upon one point three three into one upon seven point five, ठीक है। तो एफ डैश की अगर वैल्यू लिखूंगा तो क्या आ जाएगी, seven point five into one point three three upon zero point one seven, तो ये आ जाएगा आपको लगभग लगभग 60 सेंटीमीटर, ठीक है। तो 60 सेंटीमीटर हो गई इसकी फाइनल focal लेंथ जब इसको 1.33 या 4 बाई थ्री के refractive index में डाल दिया जाता है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।